अब्जरबर इन बोट फाइंड देट देट अपने पास क्या होने एक बोट पे परसन अब्जरबर है जो एंगल ऑफ एलिवेशन टावर की देख रहा है और क्लिफ की देख रहा है टावर जो है वो खिप पे है इसके एंगल फेलेशन सिक्ष डिग्री और थर्ट यहां पर गर मैं से लिए डाग्राम बनाऊं और यह नहीं पास एकप प्लिफ ही बोलता हूं ठीक है तो क्लिफ की नों ने हाइट बूछ यह यह लेट से अपना क्या है अपने बास क्या क्या आ रहा है आपने औरgress कहा सब्सक्राइब हो navigator ऐसे में अफलेशन देक्वान तो ये क्लिफ था और ये पुइंट का टॉट पर को टावर है किसे फेंट का बहुए बहुत तो तो डाश्घन हेर आपके टावर कें वहाँ रहा है यहाँ-कली ओभ lot से पियार है ठीक है तो यह पियार है इन्होंने इसकी हाइट क्या गिवन है टावर की हाइट इन्होंने 60 मिटर गिवन है और क्लिफ की हाइट अपने को निकाल नहीं है तो क्लिफ के हाइट को लेट से अपन क्या बोलते है यह अपना क्लिफ है क्लिफ पर टावर है अब इसका यह अधियुद और बोट पर है वो कलिप से किते डिस्टेंस पर होडी ईसलिस पर एक्स्टेंस पर ठीक है यहां पर ट्रेंगल कंसर करता हूं इंट्रेंगल लिदल भी पि आर एंट्र फे तरह पि अगर पन देखें तो यह तो क्या होगा 90 यहां प्ञेंटी और ऑन ट्रिंट तो 10 30 लिखे है, तो 10 30 क्या आ जायगा यहां पर, 10 30 यहां पर आजाएगा, PR अपॉन BR, अपॉन BR, तो PR की वेल्व कहा है एच, और बेस की वेल्व कहा है एक्स, यहां से अगर अपन 10 30 की वेल्व बोले तो 10 30 की वेल्व थी 1 बैर रूख 3 और यहां जायगा एक्षभ आपने वह निकालना है तो X को इन टर्मस ओफ एच निकाले तुझ आ जाएगा X is कस तो रोट 3 X ये एक्विशन वनना दिया अब मैं ट्रैंगल करता हूं यहिए पर आप हम त्रेंगल न द्रेंगल शर्क पस्र्क्रियों अंसरं द्रैंगल न बएक यांप पर यहां परda आप Resendee यहां पर फ्रेंट से क्या आप में यहां पर देखनाल सब्सक्री नियुक्जण यहां से यह value आजएगा root 3 times of x is equal to 60 plus h ठीक है 1060 की value आपने root 3 put कर दिया और यह root 3 x is equal to 60 plus h अब x की value मैं equation 1 से put कर देता हूं ठीक है इसको अगर मैं equation 1 बोलो x value root 3 h अपने यहां पर put कर देते हैं root 3 times of यह value हो जाएगा root 3 h is equal to 60 plus h ठीक है यहां से value आपने पास आजएगा root 3 into root 3 की आता है 3 h is equal to 60 plus h यहां से अपने h की value निकाल सकते हैं h की value की आजएगी 2 h is equal to 60 तो h की value की आजएगी height of cliffs आई है एच की value हो जाएगी 30 meter height of cliff की आजएगी यहां पर 60 divided by 2 तो यहां जएगा 30 meter अपने को cliff की height निकालने थी तो यहां जएगा 30 meter option यह कि आहीं कि आएगा